प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी देश को नए अफ्तार में दिखाना चाहते हैं। लिहाजा सीएम शिवराज भी केंदर सरकार की मैद्वकांशी स्मार्ट सिटी योजना के लिए ततपर दिखाई दे रहे हैं। इसी के चलते प्रदेश के सभी महापौरों के साथ मंगलवार को हुई बैठक में साथ शेहरों का चैन कर लिया गया है। जिसमें इन दौर दूसरे नंबर पर है। भोपाल में मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान की अध्यक्षता में सोला महापौर और निगमायुक्त की मौजूदगी में मार्किंग का प्रेजनेशन हुआ। इन दौर से महापौर, मालीनी गौड और निगमायुक्त मनीश सिंग ने शेहर में हो रहे कार्यों और प्रस्तावत योजनाओं की जानकारी दी। सीम चिवराज ने बैठक में कहा कि जो शेहर भारत सरकार की स्मार्ट सिटी परियोजना में प्रतियोगिता के आधार पर शामिल होने से रहे जाएंगे, उन्हें राज्य की स्मार्ट सिटी के रूप में विक्सित किया जाएगा। इन शेहरों में भी केंद्र सरकार की स्मार्ट सिटी के समान ही सभी सुविधाएं उपलब्ध होंगी। राज्य सरकार की सोच है कि हर शेहर को आधर शेहर के रूप में विक्सित किया जाए। बैठक में विभाग के प्रभारी मंत्री लाल सिंगार सीएस एंटोनी डिंसा और सीएम के सचिफ विवेक अगरवाल मौजूद थे। प्रदेश की सूची में भुपाल 93 नंबर के साथ पहले तो इंदौर 88 अंक के साथ दूसरे स्थान पर है। जबलपुर को 85 गुवालियर को 84 अंक मिले है। इंदौर के सामने अगली चुनौती केंद सरकार की परीक्षा है। इसमें पहले चरण में 20 शहर लिए जाएंगे। यदि प्रदेश से 2 शहर लिए जाते हैं तो इंदौर का नंबर आएगा। Bureau Report, DLive News